नमस्कार आप देख रहें यूथ मुकामनी उज मतलब खबरे आपके काम की जम्मू कस्मिर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले की शुरुवाती जाच में कई चोखाने वाले चीज़ सामने आई हैं बिसपोट में आईडेक्स का इस्तमाल हुआ पहले कहा जा रहा था कि बिसपोटक की मात्रा करीब साड़े तीन सो किलो थी मगर जाच में सामने आया है कि मात्र साथ किलो थी ऐसा धमाका 2001 के बाद पहली बार कस्मीर में हुआ 2001 में कस्मीर बिधान सभा के गेट पर आईडी धमाका हुआ था जिसमें करीब 30 लोग मारे गए थे इस आईडी को किसी एक्सपर्ट ने त्यार किया था जो बहुत ही घातक था है इसका असर इतना था कि CRPF जवानों से भरी बस के प्रखचे उड़ गे बस जमीन से उचल का 30 मीटर दूर जाए गिड़ी और पीछे के मदवूद हिस्से के टुकड़े टुकड़े हो गए वह बहुत ही खतरनाक ट्रेंड है इस तरह की चुनोती से निबटना असान नहीं है जो भी आतंकी मानो बंबना उसका बहुत बेनवास किया गया होगा असंका है कि इस बड़े हमले की योजना में और भी कई लोग सामिल है संदिक्द लोगों से पुष्टाश जारी है धमाके जगर से अजनसी कि जारी है आजपास के लोगों से भी पुष्टाश की जा रही है सिसीटी को भी खंगाला जा रहा हमले में जैस क्या तंकी ही सामिल है और संकाज जदाओ जारे है कि इस dais दूसरे अतंकी संधोर ने मदद कियो है जिस आर डाकर गई थी वोấ एस्वी भी यह एक कार थी जिसमें विस्पोटक भरे हुए थे सुत्रों सेया जनकारी मिली है पहले कहा जा रहा था कि सारे तीन सो किलो आडी एक्स मौजूद था उसकी मात्रा साथ किलो थी तिसीर बाद सामने आई है कि CRPF की कोबाई और से उफट ओवर टेक कर विस्पोट किया गया ब इस्तमाल हुआ आतंकी संगठ हंजय से मौहमद ने हमले के जिमवारी लिए इसमें आतो गाती बताया फिलहाल 42 जवान सहीद हो चुके रिपोर्ट के अंसार उरी के बाद यह सबसे बड़ा आतंकी हमला है घायलों का सीर नगर इस्ति सेना के अस्पताल में इलाज चल रहा है CRPF के जवानों को ले जा रही बस को मुखरूप से निसाना बनाई गया था हमले में कहिया नो आन भी छतिक रस्त हुए है सेना के एक अधिकारी ने बताया कि CRPF जवानों को निसाना बना कर किये गए IEDV स्पोर्ट की जिम्मेदारी आतंकी संगठंजय से महमद ने लिया आतंकी संगठंजय से महमद ने इसे आत्मकाती हमला बताया बता देखिये हमला स्री नगर से सिर्फ 20 किलमेटर के दूरी पर हुआ है वहीं जैसल मेल से CRPF के एक वरिष्ट अधिकारी ने बताया वहाँ चेक पोस्ट थी लेकिन नागरिक बार बार चेकिंग के बिरूत करते थे बड़ी बात या है कि हाई वे पर किसी जगह पर लपरवाई की गई थी जिसके चलते आतंकी इतनी अधिक मात्रा में पोटक लाने में काम्याब रहे उन्होंने चेकिंग में भी धील बरतने की आसंका जाता है लाइक सब्सक्राइब करके हमारा होसला बढ़ाए कंटेंट अच्छा लगे तो अधिक सधिक सेयर कर दीजे और बेल आइकन दबाना एक दम न भूले